हेलो एवरीवन, तो यार जो भी लोग उत्तर प्रदेश से हैं और जेई की Counselling कर रहे हैं, रिजल्ट काफी दिन हो गए हैं आए हुए। अब तो यार सीबीएसई का भी रिजल्ट आ गया, आईएससी का भी रिजल्ट आ गया, भर भर के कंपार्टमेंट मिली हैं सबको, है ना। स्कोरिंग कम है। तो अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी एडमिशन बेस्ड ऑन 10+2, तो उस वाले वीडियो को जाकर देख लो, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और डिफरेंट डिफरेंट काफ़ी सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं। बच्चों को ये लग रहा है कि अगर मेरा जेई में कम आया, 75% से कम है, तो हम जेई दे नहीं सकते हैं, हम अपीयर नहीं कर सकते हैं। आप जेई दे सकते हैं, लेकिन एनआईटीज, ट्रिपल आईटीज और जो भी जोसा के इंस्टीट्यूट पार्टिसिपेटिंग लिस्ट है 114 कॉलेज, उसमें आप नहीं पार्टिसिपेट कर सकते हैं, because उसका क्राइटेरिया 75% का है। अदरवाइज रिमेनिंग जो स्टेट बोर्ड है उनका टॉप 20 परसेंटाइल है। बट आज का जो हमारा वीडियो है वो स्पेशल U.P के एस्पिरेंट्स के लिए है जो U.P का डोमिसाइल रखते हैं या जो U.P में एडमिशन लेना चाहते हैं और उन्होंने जेई में अपीयर किया हुआ है। तो सबसे इंपॉर्टेंट अगर Counselling Portal के नेम में से मैं बात करूं, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं hbtu kanpur, अगर आपको U.P में एमएनआईटी इलाहाबाद, ट्रिपल आईटी इलाहाबाद, है ना, और ट्रिपल आईटी लखनऊ, ये और ये तीन इंस्टीट्यूट हो गए, है ना। उसके बाद में दो आईआईटीज हमारे U.P के अंदर, कानपुर और बीएचयू। तो ये 5 इंस्टीट्यूट के बाद में अगर किसी का नाम आता है तो वो है hbtu kanpur. hbtu kanpur में 60% का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो आप यहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनका जो पोर्टल है वो जेई मेंस के बेस पर Counselling कराता है। अगर हम सीएस ब्रांच की कट ऑफ की बात करें तो 22,000 रैंक के नियर अबाउट जनरल वाले बच्चे को मिला हुआ था। अब अगर मैं बात करूं कि सेकंड नंबर पे सर कौन सा इंस्टीट्यूट है, तो वो है ट्रिपल mmmut gorakhpur. ये सारे ऑटोनॉमस हैं, मतलब एक तरह के स्टेट लेवल के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हैं। ट्रिपल mmmut gorakhpur के अंदर अगर मुझे सीएस ब्रांच चाहिए तो कितनी रैंक होनी चाहिए, तो मैं ये बोलूँगा ऑलमोस्ट अगर 45,000 रैंक तक भी है ऐसा, है ना, तो यहाँ पर सीएस मिलने के चांसेस रहते हैं। यहाँ 22,000 रैंक तक, है ना। अब 40 टू 45 कर लो इसको। हाँ, आफ्टर then हम बात करने वाले हैं थर्ड नंबर पे जो Counselling है, UPSEE counselling. UPSEE counselling के लिए आ, आपको इसमें जो कॉलेज मिल जाते हैं वो आईईटी लखनऊ है, बीआईईटी झांसी है, केएनआईटी सुल्तानपुर है। तो ये कुछ रिनाउंड इंस्टीट्यूट हैं या मतलब एक गवर्नमेंट और अच्छे इंस्टीट्यूट है, जिसमें से आईआईटी लखनऊ की कुछ बात ही अलग है। इस पे मैं प्रीवियस स्टूडेंट रिव्यू भी कर चुका हूँ, इंटरव्यू वाले वीडियो भी कर चुका हूँ, कट ऑफ वाली वीडियो भी मैंने बताई है। बहुत सारे बच्चे मेरे Counselling किए हुए यहाँ पर पढ़ रहे हैं अभी। अब इसमें अगर मैं बात करूँ तो ऑलमोस्ट तो मुझे लग रहा है कुछ 36,000, 38,000 तक हमको यहाँ पर सीएस मिल जाती है। बहुत बच्चे क्या करते हैं, नंबर 1 पे इसको प्रेफर देते हैं, नंबर 2 पे आईआईटी लखनऊ को प्रेफर करते हैं, उसके बाद ट्रिपल mmmut gorakhpur को करते हैं। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसको प्रेफरेंस बना सकते हैं। अगर आपको इन तीनों में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप टीम से बात करो कि आपकी प्रोफाइलिंग के हिसाब से क्या बेस्ट ऑप्शन होंगे। रिमेनिंग अब आपको ये लग रहा होगा क्या सर स्टेट कोटा होगा या हम U.P से होंगे तभी हम इंस्टीट्यूट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यार लास्ट ईयर 5% का अदर स्टेट रिजर्वेशन यहाँ भी आ गया है, 10% यहाँ पर भी आ गया है, है ना। रिमेनिंग आप UPSEE के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जो भी टॉप रिनाउंड इंस्टीट्यूट है उनकी लिस्ट यहाँ पर आ रही होगी। रिमेनिंग एक यार इंपॉर्टेंट और लिस्ट है जो कि कंप्लीट स्क्रीन पर आ रही होगी, है ना। कट ऑफ वाइज जो मैंने अभी बताया वो, और इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है वो भी आ रहा होगा, और आपको सीएस की कट ऑफ भी दिख रही होंगी और इंस्टीट्यूट के नेम भी आ रहे होंगे। अब बात करते हैं हम फोर्थ नंबर पे हमारा एक कॉलेज है JIIT noida, जो कि 10+2 के बेस पे एप्लीकेशंस ले रहा था। फिफ्टींथ ऑफ मई को ही आई थिंक उन्होंने अभी क्लोज किया है रिसेंट में। इनका मतलब पिछले 2-3 सालों से अगर मैं बात करूं कि जब से ये 10+2 पर ले रहे हैं एडमिशन, तो ये क्या करते हैं कि जिस दिन रिजल्ट आया उसके एक दिन बाद एप्लीकेशन क्लोज कर देते हैं। तो इसमें वही बच्चे पार्टिसिपेट कर पाते हैं जिन्होंने पहले से अप्लाई किया हुआ था। ये उनमें से बहुत सारे ऐसे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनकी स्कोरिंग अच्छी आई है बट वो एलिजिबल नहीं है। तो एलिजिबल इन सेंस की मतलब उनके फॉर्म्स निकल गए हैं, छूट गए हैं एक तरह से। तो ऐसे बच्चों को मैं बोलूँगा वो थापर यूनिवर्सिटी अप्लाई कर सकते हैं, बैनेट यूनिवर्सिटी अप्लाई कर सकते हैं, यूपीएस कर सकते हैं। ये सारे 10+2 के बेस पे ले लेते हैं। आफ्टर देन फिफ्थ नंबर पे हमारा एक इंस्टीट्यूट है shiv nadar university, ये भी जेई के बेस पे एक्सेप्ट करता है। ये नोएडा का 10+2 पे भी लेते हैं और जेई के बेस पर भी लेते हैं। तो आप इसका फॉर्म अप्लाई किया है तो इसकी काउंसलिंग वाली वीडियोस भी आप सभी को बहुत ही जल्द मिल जाएंगी। अब मैं बात करने वाला हूं शिव नादर की। तो शिव नादर आपका एक अच्छा इंस्टीट्यूट है, HCL के फाउंडर ने इसको स्टैब्लिश किया हुआ है और बहुत रिनाउंड है। एवरेज प्लेसमेंट 8 टू 10 LPA है। तो शिव नादर की भी एक अपनी जेई के बेस पे फॉर्म अप्लाई होता है, इनकी एक अपनी सेपरेट अलग काउंसलिंग होती है और इनकी भी एक सेपरेट अपनी अलग काउंसलिंग होती है। UPSEE की अलग होता है, ट्रिपल एम गोरखपुर की अलग होती है, hbtu kanpur की अलग होती है। तो ये कुछ 5 पोर्टल ऐसे थे जिनकी सेपरेट काउंसलिंग होती है। अगर आप U.P से हो और आपकी जेई की रैंक कुछ अच्छी आई है तो उसमें से आपकी एक कंफ्यूजन्स रहते हैं, अदरवाइज आपका कुछ ना कुछ छूट जाएगा। जैसे जेपी के लिए अलग करना है, आईआईटी लखनऊ के लिए अलग करना है, ट्रिपल एम के लिए अलग करना है, HBTU के लिए अलग करना है, शिव नादर के लिए अलग करना है। तो वीडियो आज की यहीं तक, और ये सारा कंफ्यूजन या आपको पोर्टल अगर मैनेज करते हैं तो आप हमारे यहाँ से पेड काउंसलिंग सर्विसेज भी ले सकते हैं, जो कि हम लोग आपको हेल्प प्रोवाइड करते हैं। टोल फ्री नंबर पे बात करें और आप मेरे सर्विसेज को अवेल कर सकते हैं। वीडियो आज की यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।